जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं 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 जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं चरणों सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु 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 चरणों सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु चरणों सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु चरणों सरणं जै सात्तुरुदेव जै पदसरणं स्रेय शरूपु चरणों सरणं जै साथ गुरुदेव जै पद सरणु स्रेय शुरूपु छरणु सरणु जै साथ गुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणु सरणं जै सात्तुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणु सरणं जै सात्तुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं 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 जै सात्तुरुदेव जै सात्तुरुदेव जै स्रेय शरूपु चरणं जै सात्तुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं जै सात्तुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं जै सात्तुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौ। सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौ। जै सात्गुरु देव। जैपद सरणौ। स्रीय शुरूपु चरणौं सरणौौं। जै साथ दुरुदेव जै पध सरणुं स्रेय शरूपु चरणुं सरणुं जै साथ दुरुदेव जै पध सरणुं स्रेय शरूपु चरणुं सरणुं जै साथ दुरुदेव जै पध सरणुं स्रेय शरूपु चरणुं सरणुं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु देव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणं सरणं जै सातुरु चरणं झाल झाल पुझे माता और बंदो और वजन के साथ साथ सभी भाई भेन अपने अपने इस्ट का ध्यान करेंगे ध्यान एक इस्ट का एक नाम एक इस्ट एक शकल एक मूरत कल मैंने आपके सामने बहुँ डिटेल में बताया कि ध्यान कैसे करेंगे सबसे पहरे निश्यत कीजिए कि परमात्मा की कौन सी मूरत कौन सी सूरत कौन सी शकल आपको सबसे हदा प्यारी लगती है चुनिए जिसमें परमार्गमा की सबसे उची भावना डाल सकते हो उसको मानिए उनी को जानिए उनी को मानना है उनी के विशे में जानना है उनी की अराधना करनी है बदलना नहीं है बार बार अगर बार बार बदलेंगे तो कंसेंट्रेशर और मैंड चित की एकाद्रता प्राप्त नहीं हो पाएगे और जब पूजा का अस्री आनंद है वो नहीं मिलेगा अस्री आनंद पाना है तो एक इस्ट की अराधना करे मन अपने अपने एक इस्ट में लगाए बहर जरूरी है तो अभी एक बज़ार होगा अपने इस्ट की मूरत अपने सामने बनाएं अब भी ख्याल से पूजा तीन प्रकार से की जाती है पहले सारी रिक पूजा दूसरा मानसिक और तीसरा आत्मिक ध्यान की जो अवस्ता है अनंद योग ध्यान योग सहद योग यह आत्मिक पूजा जैसे जैसे शारे रिक पूजा आत्मिक पूजा में बदल जाएगे वैसे वैसे आप आनंदित होंगे आनंद रहेगा चिंताएं समाप्त होंगी वड़ी अच्छी स्थितियाब की होगी तो अभी एक भजन होगा अब भजन के साथ सथ सभी भाए बैन अपने अपने इस्ट का ज्यान करेंगे श्री राजेंदर जी नहीं माचल साय भजन कहेंगे मंत्रूलं गुरूर्वाक्यं मोक्षूलं गुरू कृपा जिसे पी के सारी दुनिया तेरे दर पे जुमती है तू बता मुझे ऐसा की वो शराव कौन सी है जिसे पी के सारी दुनिया तेरे दर पे जुमती है तू बता मुझे ऐसा की वो शराव कौन सी है तेरी याद मेरी उल्फत तेरा गम मेरी मसरत तुझे कैसे बूल जाओं तु हभी वे जिन्दगी है तुझे कैसे बूल जाओं तु हभी वे जिन्दगी है जिसे पी के सारी दुनिया तेरे दर पे जुमती है तु बता मुझे ऐसा की वो शराव कौन सी है मेरी बेश कुदी सलामत ये जनून भी वादत तेरे दर से सर ना उठे तु नमाद आशिकी है तेरे दर से सर ना उठे तु नमाद आशिकी है तेरी बंदगी की लसत कोई मेरे दिल से पूछे तुझे याद करके रोना ये ही मेरी जनूदगी है तुझे याद करके रोना ये ही मेरी जनूदगी है जिसे पी के सारी दुनिया तेरे दर पे जुमती है तु बता मुझे ऐसा की वो शराव कौन सी है तुम्हे तवारे वर्पत जो ना हो सका अभी तक मैं समझ गया यकीनन अभी मुझे में कुछ कमी है मैं समझ गया यकीनन मुझे में ही कुछ कमी है जिसे पी के सारी दुनिया तेरे दर पे जुमती है तु बता मुझे ऐसा की वो शराव कौन सी है जा में मुस्त किल अता कर या नवाज शेकरम कर जिस हाल में भी रखे तेरी बन्दा पर वरी है जिस हाल में भी रखे तेरी बन्दा पर वरी है झाल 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 श्री ब्रजमन वचनामरुद भाग दो परिच्छे देख अनोखी बासुरी स्थान टी चोंतिस अतुलगुरो रोड ने दिल्ली सन उनने सुटालिस पुरुष प्रसिद्ध प्रकाश निधी प्रकट परावर नात रगुकुल मनि ममस्वामि सोई कहिं सिवनाय हुमात श्री परम पूजने सद्गरुदेव जीव का पवित्र पत्र पाकर जो इस दासानो दास को हर्श हुआ हर शब्द प्रकाश उप्त मालुम होता था मानो हर शब्द से प्रकाश निकल कर इस पतीत के हृदय और मस्शिष्क में समाया जाता हो और उसके साथ साथ प्रेम और आकरशन से सारा शरीर ओत प्रोत हो गया हो पत्र पढ़ने के बाद से ही ध्यान की अवस्था में चार चांद लग गए और आज विशेश रूप से गहरी ध्यान के डुपकिया बराबर लगती रही रात्री में भूजन करते समय इसकी अजीब हालत हो गई थी कि दो-चार ग्रास खाने के बाद 15-15 मिनिट तक होश ही नहीं रहता था और धर्म पत्नी के होश धिलाने पर होश आता था ऐसा ध्यान का नशा चाया हुआ था कि यह अधिक बैट भी ने सका और बहुत ही जल्दी इस नशे में सो गया रात्री में लगभग साड़े बारा बजे दास की यकायक आँख खुल गई तो बाशुर की मधुरतान इसके कानों में पड़ी यह चौक पड़ा ऐसी बाशुर की मधुरतान दास ने जीवन में कभी न सुनी थी यह दर्वाजा खुल बहार जाकर इधर उधर देखने लगा कि बाशुरी रात्री में इस समय कौन बजा रहा है पर तो आवाज किसी दिशा डारेक्शन से आती नहीं मालूम होती थी बल किसी दी आकास से उतरती मालूम होती थी थोड़ी देर इधर देखने के बाद विचार आया भला अतुल ग्रोव जैसी एंगलो इंडियन बस्ती एंगलो इंडियन लोकालिटी में रात्री के इस समय इस पहर बाशुरी कौन बजाएगा तता बाहर दूर तक चारों तरफ घोर अंधियारा ही अंधियारा नदर आता था दास बाहर से अंधर आया कमरे का दरवाज़ बंद किया और अपने बिस्तर पर बैटकर बाशुरी की मधूरतान सुनता रहा बासुरी की तान के साथ साथ इसका हिर्दय लहराने लगा और आनन का एक अनोखा समा बंद गया इस मधूर तान में यह दास बहुत देर तक जुमता रहा दास के आनन का पारावर न था इसी मधूर तान को सुनते सुनते यह पती दास लेट गया इसका हिर्दय बासुरी की तान के साथ साथ कूदने लगा यों तो सारा शरीर वा मन ही इस तान के आनन के रस में लीन थे परन्तु ऐसा प्रत्यक्ष प्रतित होता था कि तान का प्रभाव रुदय पर विशेश रूप से था रुदय साफ तान के साथ साथ उच्छलता मालूम होता था इसी समय एक हलकी सी आवाज ने इस पतीत से कहा क्या इसे साधारन बांसुरी की तान समझता है यह स्वयम स्री कृष्ण भगवान के मुखारविंद से बजाए हुई बांसुरी की मधुर तान है जिसे सुनकर स्त्री पुरुष्टो क्या पशुपक्षी भी सुद्वद भूल जाते थे यह आज भी ब्रह्मान में वैसे ही समाई हुई है बुद्धी माइन के उचित रुफ से सम अवस्था ट्यून होने पर आज भी वैसे ही सुनाई देती है ऐसा कहकर यह आवाच्विर सुनाई नहीं दी इसके पश्चातो बासुरी की तान का माधुर्य कई गुणा बढ़ गया और इस दास के तान के आनन सागर में ऐसा लीन हो गया कि इस आनन द्रस में इसे कब नेंद आई कुछ पता न चला रात्री में प्रातक का लगबग साड़े चार बज़े उठने से पूरू निमनल के सुपन भी देखा सुपन में देखता है कि आदमी के कच से जरा बड़ा एक बहुत ही साफ शीशा मिरर सामने रखा हुआ है और यह दासानु दास कुछ शीशे के सामने खड़ा है चहरा भरा हुआ लाल-लाल बढ़िया सूट पहिने तता टाई लगाए बाल सुन्दर रूप से कड़े हुए हैं बूट पॉलिस से चमकते हुए कोट की जेब से रुमाल थोड़ा थोड़ा बहार चमकता हुआ वो फाउंटेन पेन लगा हुआ उपर से नीचे तक टिप टॉप इस साथ के साथ साथ शरीर वा मन में राजसी अकड़ शीशे में अपनी ये शक्ल लिबास और अकड़ देखकर इस पतीत का हिरदय रो उठा और ये चीक उठा है गुरुदेव क्या अब भी शीशे में पतीत की ये मनुहुश शक्ल ही दिखाई देती है है सत्प्रभो अब तो इस पामर पर दया करो है करुना सागर अब तो इस अधम की इस शक्ल को हमेशा के लिए खत्म कर दो दया करो प्रभो और इस प्रातना के साथ साथ दासान उदास फूट फूट कर जमिन पर सिर रख कर रो उठा तोड़ी ही देर में अपने इस करुन रुदन के बीच में सद्गुरु देविची की आवाज साफ सुनाई दिती है अब बेफिक्र हो जा अरे क्यों रोता है देख शीशे में तू नहीं उसमें अब मैं हूँ पति दासान उदास ने जो सिर उठा कर अब शीशे की ओर देखा तो शीशे में अभियापतित नजर नहीं आता था बलकि परम पावन परम कल्यांट सुरुप सिरी सद्गुरु देवजी ही विराजमान दुरुष्टी गोचर होते थे सिरी सद्गुरु देवजी के शीशे में दर्शन कर पति दासान उदास को बड़ी तसलिव हर्श हुआ और वो इसी बीच में इसकी आँख खुल गई आँख खुलने पर ऐसा महसूस होता था कि मानू सद्गुरु देव जी इसकी आत्मा में समा गए हैं अथवा उनकी आत्मा इसके शरेर में आ गई है उठते ही उठते या का उठा मोहन बसी गयो मेरे मन में लूक लाज कुल कानी छूट गई या कीने हलगन में मोहन बस गयो मेरे मन में जित देखों तित ही वह दीखे घर बाहर आंगन में अंग अंग प्रती रोम रोम में चाई रहयो तन मन में मोहन बसी गयो मेरे मन में कुंडल जलक कपोलन सोहे बाजु बंद भुजन में कुंडल जलक कपोलन सोहे बाजु बंद भुजन में कंकन कलित ललित बन माला नुपुर धूनी चर्नन में मोहन बसी गयो मेरे मन में चपल नैन भुकुटी बरबां की ठाडु सघन लतन में चपल नैन भुकुटी बरबां की ठाडु सघन ललत में नारायन बिन मोल भिकी हों याकी नैन हसन में मोहन बसी गयो मेरे मन में परिछे दो धर्म पत्नी चिंता में स्थान टी चोंतिस अतुल ग्रो रोड नै दिल्ली सन उनने स्वड़तालिस निजब्रमनाही समूजही अज्यानी प्रभु परमोह धरही जड़ प्रानी जथा गगन गन पतल निहारी जापे उभानी कहीं ही कुभी चारी इन दिनों इस दासान उदास की हालत कुछ ऐसे ही हो गई थी कि केवल एकांधी प्रिय था घर में किसी से बाचित ही न करता हर समय ध्यान आवस्ता में लिन रहता था अक्सर आँखों से आसु ढुलकते रहते थे इस दास की ऐसी अवस्ता लगातार देखकर धरम पत्नी को बड़ी बैचैनी हो गई थी तता एक दिन उसने दासे अनुरोत किया कि यह उसके साथ बुलेंशर पूजनी चाचा जी स्री मोहनलाल जी के पास चले दास को इसमें क्या पत्ती थी? एक दिन की चुट्ती ले ली गई तता बुलेंशर जाने की तैयारी हो गई धरम पत्नी तरह बच्चों को स्री प्यारेलाल एंडसंस की दुकान के समीब क्वीन स्वे पर खड़ा करदास सिंधिया हाउस तांगा लेने के लिए आगा पड़ गया तांगा लेकर जब वापिस लौट रहा था तो तांगे में बैठे बैठे ही दासान उदास के होशो हवाज गुम हो गए यहां तक कि जब तांगा धरम पत्नीवा बच्चों के समीब आया तो बावजूद उनके दोर दोर से आवाज देने के भी खोश ना आया और तांगा इंपिरियल होटल के और आगे बढ़ चला इंपिरियल होटल से थोड़ी आगे निकलने पर इसको यकाया खोश हुआ तो इसने तांगे वाले को रोका और कहा बच्चे तो पीछे रह गए वापिस चलो तांगे वाले ने तांगा घुमाते हुए कहा आप बड़े अजीब मालूम होते हैं जो वीवी बच्चों को भी भूल गए प्यारे लाल एंट संस के पास दोर लड़के और एक औरतों को आवाज भी देते रहे वो फिर भी आपने तांगा नहीं रुकवाया दास ने कहा हाँ वहीं खड़े थे वहीं चलो तांगा वापिस आया तो धरम पत्ने ने कहा कि हम तो आपको आवाज भी देते रहे परंतु आपने तांगा ही नहीं रुकवाया दास शर्मिंदा था तांगा बुलंशर बस स्टेंड क्यों बड़ चला था तता जल्दी बस स्टेंड पर पहुँच कर बजवी फोरण ही तयार भी मिली हम लगबख साड़े शे या साथ बज़े सायन काल तक बुलंशर पहुँच गए रच के दो पही सान बुलंशर सन उन्ने सौड़ तालिस जगत प्रकाश प्रकाश करामू मायाधी सज्ञान गुनधामू जासू सत्य ताते जड़ माया भास सत्य इव मोह सहाया बुलंशर पहुचकर धर्मपत्नी ने इस दासान उदास की बड़ी शिकायतें पूजने चाचा जी से की और बतलाया की हर समय ही इनका ध्यान चलता रहता है घंटो घंटो बैटे रहते हैं और होश वास कुछ नहीं रहता है इदर इस दासने भी पूजने चाचा जी के पूछने पर साने अनुबावा हालात कह सुनाएं जिसे सुनकर आप बहुत खुश हुए और कहने लगे कि परमात्मा वा सद्गुर्देव के आप पर बड़ी विशेश कुरुपा है जो ऐसा हुआ है हमें तो यह सब सुनकर बहुत ही खुशी हुई है ऐसी हालतें तो सारे जिन्दी के अभ्यास करने पर भी प्राप्त नहीं होती अब जरूरत इस बात की है कि गुरु महराज की आग्या में हरफ बरहरफ चलकर लगन के साथ इसी रास्ते में लगे रहो तता इस विद्या को पूर्ण रूप से प्राप्त करो याद रखो गुरु महराज की आग्या का पालन करना बड़ा जरूरी है अध्यात्मिक तता सांसारिक कोई भी काम बिना उनके आग्या के ना करो जितना ही जो अपने आपको अपने गुरु पर नियोच्छावर कर देता है उतनी तरक्की उसकी इस मार्ग में हुआ करती है यह दौलत बड़ी मुश्किल से मिलती है और इससे बड़ी दौलत संसार में दूसरी नहीं है इसी बीच में पूजनी चाची जी भी बैटक में शिकायतों का पुलिंदा लेकर पदहरी और कहने लगी आपने अच्छी पूजा सिखवाई यश्पाल ने तो घर का सब कामी देखना बंद कर दिया जब देखो आँख मीचली और घंटो घंटो पूजा में बैटे रहना न दिन देखना न रात अच्छी पूजा रही बहुत बिचारी बहुत रो रही है एक दिन रात में तो बड़ी हालत खराब रही नपस व दिल की धड़कने विगरे कुछ भी नहीं मालूम होती थी शरीर निरजीव सा मालूम होता था बहु बहुत घपराई हुई है उसकी आँखे रोरो कर सूज गई है बच्चे भी खोई खोई से बड़े सुस्त है इसी बीच में धरम पत्ने भी बैठक के दुवारी वाले दरवाजे पर आकर वारताराब सुनने के लिए खड़ी हो गई पूज ने चाचा जी ने फरमाया हमने सारी बाते मालूम कर ली है कोई घबराने वाली बात नहीं है रोने की क्या बात है राम नाम तो बड़े भाग्य से मिलता है किसी खराब काम में तो है नहीं जो परेशानी की बात हो सब ठीक हो जागा सब गुरु माराज देखरे करते हैं कोई फिक्र की बात नहीं है धर्म पत्नी को पूजी ने चाचा जी से ऐसी आशा नहीं थी वह समझती थी कि चाचा जी जरूर बहुत नाराज होंगे इसलिए रूंदे गले से धीरे से बुली तो मुझे भी ऐसी पूजा सिखवा दीजिये ताकि मैं भी सब कुछ भूल जाओं और मुझे भी किवल रामनाम के और कुछ खोश न रहे चाचा जी हाँ हाँ तुम भी पूजा अवश्य सीखो यह तो बहुत अच्छी बात है दरसल घर में दोनों को ही पूजा सीखनी चाहिए तब ही ठीक रहता है स्त्री पुरुष रत के दो पहिये हैं जब दोनों पहिये ठीक होते हैं तब ही रत अच्छी तरह से चलता है मैं तुम्हें शुरुवात करवा दूंगा बाकी पूजा सिखाएंगे दद्दाजी महाराजी अब की बार जब आएंगे तो तुम्हें दिक्षा दिला देंगे धरम पत्नी मुझे भी पूजा दरूर आरंब करा दें और थोड़ा इने भी समझा दे कि घर का तता बच्चों का कुछ तो ख्याल रखा करें यह तो दिन देखते हैं न रात हर समय जब देखो ध्यान में ही डूबे रहते हैं चाचा जी तुम बेफिक्र रहो बेटी रूप से गुरहस्त थे इसी प्रकार ददाजी महराजी पूरे गुरहस्ती हैं सरकारी नोकरी करते हैं गुरहस्त के सारे काम देखते हैं पर इसके बावजूद आज भी उनका ध्यात्म जगत में बड़े बड़े असन्या सी भी सानी नहीं रखते पूर्ण हस्ती है ऐसा फकीर मिलना दुरलब है तुम चिंता किसी भी बात की बिलकुल ना करो यश्पाल रात को मेरे पास सोएगा मैं इसकी हालत को अच्छी तरह देखूंगा और दुआ करूंगा गुरु मारत चाहेंगे तो कल से बिलकुल ठीक हो जाएगा तुमने बड़ा अच्छा किया जो इसे अपने साथ यहां लेवा लाई अब निश्चिन्त होकर खाना खाओ मैं इसे सब कुछ समझा दूँगा इसके पश्चा सबने भोजन किया और उज़र आत्री के सत्संग का भी समय भी हो गया सत्संग भाई बहन आना अरंभ हो गए सबसे पहले बुड़े मुनीम जी ठाकूर अमर देवसीं जी पधारे पूजने चाचा जी ने दास के विशेमों से बाचित की उन्हेंने भी यही कहा कि बड़ी खुशी की बात है गुरु माराज की बड़ी विशेश कुरुपा है और देवसीं जी पहले कर सिर्फ पर बड़े फ्रेम से हाथ फेरा धीरे धीरे सभी भाई पधारे दास ने सब को ही साधर नमसकार किया पूजने भाईयों के बातार करते हुए इसने कभी मैसूस नहीं किया था पूजने भाईयों के बातार करते हुए पूजने भाईयों के बातार करते हुए करते हुए पूजने भाईयों के बातार करते हुए झाली भाईयों के बातार करते हुए कर दो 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 झाल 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 झाल